सो हेलो एवरीवन, तो आप में से काफ़ी सारे Students का रिक्वेस्ट था कि सर जो आपने NDA और CDS के करंट अफेयर के लिए जो महा पीडीएफ दी है, जो कि दो अस-, दो सौ अस्सी क्वेश्चंस की जो पीडीएफ है, उसको एक बार रिवाइज़ करवा दीजिए, उसको एक बार, अ, अ, वीडियो के थ्रू जो है मैं रिवीजन उसका करवा दीजिए, because वो मैंने आपका काफ़ी पहले ही शेयर कर दिया था टेलीग्राम पे। और ये मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस की पीडीएफ है, जिन लोगों को नहीं पता है, पिछली बार NDA के एग्ज़ाम में 10 में से 8 से 9 क्वेश्चंस इसी पीडीएफ से थे और CDS में भी सेम। बट CDS में क्या होता है कि डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं होता, थोड़ा सा स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन बना देता है कुछ क्वेश्चंस को, तो इस वजह से वहाँ पे थोड़ा सा क्या है कि आपको थोड़ा सा ढंग से समझ के आने की, फॉर एग्जांपल वो दो स्टेटमेंट दे देगा, उसमें से एक करंट अफेयर का होगा और एक हो, हो सकता है स्टैटिक हो, तो ऐसा थोड़ा सा रहता है। अगर मैं बात करूँ CDS का, पिछली बार से ये पैटर्न देखने को मिला है। खैर ये जो मैंने आपको पीडीएफ दी है, it is the most important one. मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि देखिए आपने चाहे जहाँ से भी किया हो डजेंट मैटर, लेकिन इस पीडीएफ को ज़रूर करके जाइएगा। मैं आप, आपसे कह रहा हूँ कि इसको आप मिस मत करिएगा। और इसके जो लास्ट के current affairs हैं, जैसे मैंने आपको बताया, इसमें 280 क्वेश्चंस की ये पीडीएफ है तकरीबन, तो इसमें जो सेकंड हाफ है यानी कि 140 क्वेश्चंस के बाद, वो थोड़ा सा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो पहले उसको आप पढ़िएगा, उसके बाद मतलब पढ़ना पूरा है लेकिन थोड़ा सा जो लास्ट वाले हैं वो थोड़ा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, खासकर जो ब्लैक में लिखे हुए हैं वो। तो इसी वजह से ये जो रिवीजन सेशन है, और मैं उन सभी Students से माफ़ी चाहूँगा जो उन्होंने कंप्लेन किया कि सर आपने ये पीडीएफ को हिंदी में नहीं दिया, पिछली बार मैंने हिंदी में भी दिया था, बट क्योंकि ये हैंड रिटन है, मैंने खुद से हाथ से लिख के, अ, ब-, अ, बनाया है, because वही ना टाइपिंग के लिए नहीं दे सकता ना ये सारी चीज़ें, क्योंकि महा पीडीएफ का जो बना हुआ है कि हाँ इससे क्वेश्चन डायरेक्टली आते हैं, तो वो मैं नहीं चाहता हूँ कि वो फिर हटे वो चीज़ जो, जो तमगा एक तरह से, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं with the second half question. और, अ, हिंदी मीडियम वाले Students को बस एक चीज़ बोलना चाहूँगा कि मैं पूरी कोशिश करूँगा, दो रीज़न है इस, अ, वीडियो बनाने के, ताकि एक तो आपका रिवीजन हो सके, तो इसको आप क्विक 1.5x, 1.75x ऐसी स्पीड पे लगा के देखिएगा। और दूसरी चीज़ ये है कि जो हिंदी मीडियम के Students हैं उन्हें भी फ़ायदा मिल सके। अ, यहाँ पे मैं चीज़ों को हिंदी में भी रिपीट करने की कोशिश करूँगा, बाकी कहीं भी प्रॉब्लम आता है सिंपल आप गूगल कर लो, वैसे आएगा नहीं। स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 143 से। सबसे पहला एबल प्राइज़, और बहुत शॉर्ट बहुत क्रिस्प एकदम टू the point direct वहाँ पे लिखा हुआ है, who has won ऐसे करके नहीं लिखा हुआ है, ताकि आपका ज़्यादा टाइम यहाँ पे वेस्ट ना हो। तो एबल प्राइज़ 2022 किसने जीता, आप समझ जाओगे एबल प्राइज़ 2022 मतलब किसने जीता, यही पूछेगा आपसे। तो एबल प्राइज़ होता किसके लिए, मैथमेटिक्स के लिए होता है, जैसे नोबेल प्राइज़ होता है, तो क्योंकि नोबेल प्राइज़ मैथ्स में मिलता नहीं है तो उसके लिए एबल प्राइज़ अलग से होता है। ये मिला है डेनिस पार्नल सुलिवन को, जो कि यूएसए से बिलोंग करते हैं। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है कभी बार आ, कि वो पूछ लेता है कि किस कंट्री से बिलोंग करते हैं। First para athlete to get Padma Bhushan, तो पहले पैराथलीट, पैराथलीट आप समझते हैं जैसे पैरालंपिक्स होते हैं, कौन लोग जो स्पेशली एबल्ड लोग होते हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल बोल देते हैं जैसे विकलांग लोग जो हम बोलते हैं नॉर्मल भाषा में, तो उनको बोलते हैं पैराथलीट, ठीक है। तो पद्म भूषण से सम्मानित पहले पैराथलीट देवेंद्र झंझरिया किस खेल से संबंधित है, from which sports he is related to javelin throw, ठीक है, जैवलिन थ्रो यानी भाला फेंक से संबंधित है।
फिर बात करें और एक चीज़ ध्यान रखना, सुमित अंतिल, ये आपको अच्छा कमेंट बताना, सुमित अंतिल किस स्पोर्ट्स से रिलेटेड है। अगला ऑपरेशन उपलब्ध, ऑपरेशन उपलब्ध हो चाहे ऑपरेशन सतर्क हो, रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स के द्वारा ही चलाया गया है। अब ऑपरेशन उपलब्ध जो ब्लैक में टिकट्स बिकती हैं उसको प्रिवेंट करने के लिए, और ऑपरेशन सतर्क जो जैसे तंबाकू हो गया, ड्रग्स हो गया, इनकी जो तस्करी होती है उसको रोकने के लिए ऑपरेशन सतर्क, ठीक है, आरपीएफ यानी रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स के द्वारा ही लॉन्च किए गए हैं। Which states Narsingh Pettai Nagaswaram got G I tag, तो जोग्राफिकल इंडिकेशन टैग मिलता है। ये नरसिंह पेट्टाई नागस्वरम किस, कहाँ का है ये? ये तमिलनाडु का है। और मैं अगर बात करूँ ये है क्या नरसिंह पेट्टाई नाग नागास्वरम, तो ये एक तरह का आपका म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है, ठीक है, वाद्य यंत्र है। ज्ञानपीठ अवार्ड 2021 किसको मिला? नीलमानी फूकन। ध्यान रखना, ज्ञानपीठ अवार्ड 2021 2022 दोनों दोनों साल का मिला है। 2021 का नीलमानी फूकन को मिला है, जो कि असमीज पोएट हैं। किस भाषा के पोएट हैं? असमीज। ये बहुत ध्यान रखना जो मैं एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन आपको बता रहा हूँ। 2022 वाला मिला है दामोदर मौजो को। दामोदर मौजो ये कोंकणी पोएट हैं, कोंकणी भाषा में इनको मिला है। कोंकणी कहाँ की लैंग्वेज है? गोवा की। कहाँ की? गोवा की। ठीक, ये दोनों याद रखना, कंफ्यूज मत हो जाना, पता है। और 2021 वाला पूछ, जैसे 2022 वाला पूछेगा तो ये भी ऑप्शन में देगा, तुम नीलमानी फूकन जल्दी से मार दोगे। ध्यान रखना है, बड़े इंपॉर्टेंट है। 2021 नीलमानी फूकन जूनियर, 2022 मिला है दामोदर मौजो। कौन किससे है? नीलमानी फूकन असमीज़ और दामोदर मौजी कोंकणी, ये भी पता होना चाहिए। Indian member appointed in UN advisory board, Jayati Ghosh. First state legislative assembly to get paperless, तो पहली कहाँ की विधानसभा बनी है पेपरलेस, मतलब पेपर वहाँ पे यूज़ नहीं होगा, पूरा एक तरह से आप बोल सकते हो कि इलेक्ट इलेक्ट्रॉनिक हो गया सारी चीज़ें। ये नागालैंड का लेजिस्लेटिव असेंबली है। Sports icon award at Maldives sports award, तो मालदीव्स गवर्नमेंट ने किसे स्पोर्ट्स आइकॉन अवार्ड दिया? सुरेश रैना को। ऑस्कर या, या फिर जिनको अकेडमी अवार्ड से बोलते हैं, 2022 में किसको मिला? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला है कोडा को, best actor Will Smith, best actresses Jessica Chastain और बेस्ट डायरेक्टर की बात करें Jane Campion, the power of dog के लिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और यही वो अकेडमी अवार्ड्स हैं जिसमें कि विल स्मिथ भैया ने हमारे क्रिस रॉक को झपड़िया दिया था। अब वो स्क्रिप्टेड था कि नहीं वो जानने वाली बात है। अगला क्वेश्चन है 153 number, India's first tribal health observatory, ये कहाँ पे बनाई गई, स्टैब्लिश की गई? उड़ीसा में। Q champ is an initiative of Quad regarding, तो क्वाड एक ग्रुपिंग आपको पता है जिसमें फोर कंट्रीज़ हैं आपकी, इंडिया, यूएसए, जापान और ऑस्ट्रेलिया, चार कंट्रीज़ हैं। अब इसमें ये जो अभी क्वाड समिट हुई थी 2022 वाली, टोक्यो जापान में हुई थी। इसी टोक्यो जापान इनिशिएटिव इसी समिट में एक इनिशिएटिव स्टार्ट किया गया, Q champ initiative. It is regarding climate change. ठीक है, क्लाइमेट चेंज, जलवायु जो चेंज है उसके रिगार्डिंग है ये। Indian army's first women combat officer Abhilasha Barak, I think ये रिपीटेड क्वेश्चन है, शुरू में भी और यहाँ पे भी है। तो भारतीय आर्मी की पहली कॉम्बाट ऑफिसर की बात करें अभिलाषा बरक, वहाँ पे देखो जो हिंदी मीडियम वाले Students भी हैं, अगर वहाँ पे आपको पता है अगर ऐसा आ जाएगा अभिलाषा पारख तो वही आंसर होगा, ठीक है। तो इस वजह से बहुत ज़्यादा स्ट्रेसफुल होने की ज़रूरत नहीं कि आपको एक एक शब्द का मतलब पता होना चाहिए। बाकी वही कि अगर आपको कहीं भी प्रॉब्लम है तो आप उसको गूगल कर सकते हो इंग्लिश टू हिंदी में। चीफ, न्यू चीफ कौन बने I L O यानी कि इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के, तो गिलबर्ट होंगबो। किस कंट्री से हैं? Togo. New president of badminton association of India, जो बैडमिंटन एसोसिएशन है उसके नए अध्यक्ष बने हैं हिमंत बिश्वा शर्मा, जो कि असम के चीफ मिनिस्टर हैं। New tax rate on virtual assets, तो जब ये बजट प्रस्तुत किया था हमारी फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी ने, तो उसमें जो वर्चुअल एसेट्स हैं जैसे कि for example crypto currencies, bitcoin, Ethereum, तो इन सब में नया टैक्स रेट अप्लाई किया जाएगा and that is thirty percent. Chameli Devi Jain award किसको मिला है? आरिफा जौहरी को। अब चमेली देवी जैन अवार्ड किस फील्ड में मिलता है? ध्यान रखना, ये पत्रकारिता में यानी कि आपका जो जर्नलिज्म होता है उसमें मिलता है, ठीक है, जर्नलिज्म में, पत्रकारिता में। न्यू अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट, तो न्यू अर्थ ऑब्जर्वेशन जो सैटेलाइट है गोफेन थ्री, गोफेन थ्री किसके द्वारा लॉन्च की गई है? China. Not just a night watchman, my innings with B C C I book is written by, तो ये किताब किसने लिखी है? विनोद राय ने। ई वाई यानी कि एंटरप्रेन्योर, ठीक है, entrepreneur year of the award 2021 ये मिला है फाल्गुनी नायर को। फाल्गुनी नायर अगर हम बात करें जो नायका कंपनी है, ठीक है, गर्ल्स अच्छे से जानती होंगी, तो उसकी ये सी ई ओ और फाउंडर हैं, उन्हीं को मिला entrepreneur of the year twenty one award. Australian Grand Prix 2022 Charles Leclerc, Serbia Open 2022 Andrey Rublev, Madrid Open 2022 Carlos Alcaraz. ये ग्रैंड प्रिक्स है, वो जो फार्मूला वन रेस होता है ना, वो जो रेसिंग से संबंधित है, ये आपके टेनिस से संबंधित Serbia Open Andrey Rublev, Madrid Open Carlos Alcaraz. French, Australian, US, ये सारे आपको पता होना चाहिए कौन कौन जीता। अभी पूरा ही तीन सारे आपके इस पीडीएफ में मेंशन है, अभी हम देखेंगे। Chairperson of the Haj committee, तो आपकी जो हज कमेटी बनती है उसके चेयरपर्सन किसको बनाया गया? A P Abdulla Kutty. First district to have library in every village, her district में लाइब्रेरी कौन से गांव में? जामतारा गांव है झारखंड में, J for Jamtara, J for Jharkhand. First district district to be covered hundred percent under Sehat scheme, तो सेहत स्कीम के अंडर हंड्रेड परसेंट कवर अप होने वाली कौन सी यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट बन गई है? ये सांबा डिस्ट्रिक्ट बन गई है जम्मू और कश्मीर की। First city to have vacuum based sewer system, vacuum based sewer system पहली city Agra. First state to set up a gene bank project, तो जीन बैंक प्रोजेक्ट सेटअप करने वाला पहला राज्य महाराष्ट्र। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का विनर जैन यूनिवर्सिटी, हुए कहाँ पे थे? कर्नाटका में हुए थे, जीता जैन यूनिवर्सिटी ने, ठीक। Hundred unicorn startup of India, तो सौवां यूनिकॉर्न स्टार्टअप कौन बना है? Open financial technology private limited. एक बार इसने क्वेश्चन पूछ लिया था या यूनिकॉर्न क्या होता है, तो यूनिकॉर्न वो होता है, वो कंपनी होती है, फिर वो स्टार्टअप होता है जिसने वन बिलियन डॉलर का वैल्यूएशन, क्या वैल्यूएशन छू लिया हो कि उसकी कीमत एक बिलियन डॉलर की हो गई है। ऐसा हंड्रेड यूनिकॉर्न स्टार्टअप बना है हमारा open financial technologies private limited.
Head of delimitation commission which redrew the electoral map of Jammu and Kashmir, Ranjana Prakash Desai. तो मैंने आपको पॉलिटी में जो पॉलिटी का वन शॉट लेक्चर डाला था, मैं फिर से वही रिपीट करूँगा कि जिन लोगों ने भी पॉलिटी का वन शॉट लेक्चर, ज्योग्राफी का वन शॉट, बायोलॉजी का वन शॉट, मॉडर्न हिस्ट्री का वन शॉट नहीं देखा, प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है एक बार उनको ज़रूर, एक बार नहीं दो बार देख के जाइएगा। एक बार तो आपने देख लिया, दूसरी बार उसको रिवाइज़ करके डेफिनेटली आपको फ़ायदा मिलेगा। और मेरी पूरी कोशिश है कि मैं आपको फिजिक्स के भी इंपॉर्टेंट जो चैप्टर्स हैं उनको करवा सकूँ। बाकी केमिस्ट्री के रिगार्डिंग जो भी मैंने आपको लेक्चर्स दिए हैं, प्लेलिस्ट बनी हुई है, प्लीज़ उनको वहाँ से करके जाएँ, उनको टू एक्स पे लगा के, one point seven five x पे लगा के उसको रिवाइज़ करके जाएँ। वहाँ पे बहुत मैंने सीधे एन सी आर टी वहाँ रेफ़र किया और एन सी आर टी से ही क्वेश्चन उठता है, तो प्लीज़ उसको ज़रूर पढ़ के जाइएगा, ठीक है। प्लेलिस्ट बनी हुई है आपकी। हेड ऑफ डिलिमिटेशन कमीशन, तो मैंने आपको बताया था पॉलिटी में कि जैसे ही कॉन्स्टिट्यूएंसीज हम निर्धारित करते हैं इलेक्शन के लिए, election to Lok Sabha and election to legislative assembly. तो जम्मू कश्मीर अभी यूनियन टेरिटरी बना है, तो वहाँ पे लेजिस्लेटिव असेंबली भी सेटअप है, तो वहाँ की लेजिस्लेटिव असेंबली के लिए चुनाव होंगे, चुनाव होंगे तो वहाँ पे कॉन्स्टिट्यूएंसी में भी बांटना पड़ेगा, तो उसके लिए डीलिमिटेशन कमीशन सेटअप किया जाता है, जो कि सेटअप किया गया किसकी अध्यक्षता में, Ranjana Prakash Desai. Legislative assembly seats of Jammu and Kashmir increase from तिरासी टू नब्बे, तो एट्टी थ्री से नाइन्टी जो है इंक्रीज़ कर दी गई हैं। डिलिमिटेशन कमीशन सारी चीज़ें आपको पढ़ा चुका हूँ कि हमारे इंडिया में कितनी बार बना, कौन से आर्टिकल कौन बनाता है, ठीक है, कौन सेटअप करता है, सारी चीज़ें। Poumai tribe of Manipur has declared their village as drug free zone. तो आपसे पूछ सकता है पोमाई ट्राइब किस देश, किस स्टेट की ट्राइब है जिसने कि खुद को अभी ड्रग फ्री जोन डिक्लेयर किया है, तो ध्यान रखना मणिपुर की है। वर्ल्ड्स मणिपुर की एक और है आपके ध्यान रखना, कई बार पूछता है लई हरोबा, ठीक है, लई हरोबा एक ट्राइब है मणिपुर की, मणिपुर और मिजोरम में मेनली पाई जाती है। World's largest glass bottom bridge, glass bottom मतलब एकदम ग्लास का बना रहेगा, एकदम आपको नीचे दिखेगा, एकदम ट्रांसपेरेंट, वियतनाम में। Which railway has developed dual locomotive, Navdoot. Navdoot नाम का डुअल लोकोमोटिव किस रेलवे ने बनाया, वेस्ट सेंट्रल रेलवे। अब वेस्ट सेंट्रल रेलवे से मुझे याद आया कि जो आपके हेडक्वार्टर्स हैं ना, वो भी आपको पता होना चाहिए कि नॉर्थ का, नॉर्थ रेलवे का हेडक्वार्टर, सदर्न रेलवे का, ठीक है, eastern, western, north central, south central, east central, west central, ये आपको पता होना चाहिए। इस पर भी मैं अलग से शॉर्ट से जो टिपिकल जो आपका मिसलेनियस सेक्शन है उस पर वीडियो बना दूंगा विद ट्रिक की कैसे याद रखना है आपको, ठीक है। A place called home book, तो यह प्लेस कॉल्ड होम बुक ये किसके द्वारा लिखी गई है, प्रीति शनॉय। नंज नंजरायन लेक ये कहाँ पे है, तमिलनाडु में। Travel and tourism development index ये वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम देता है और इंडिया किसमें रैंक है 54, travel and tourism development index. Hockey Asia cup 2022 ये कहाँ पे हुआ, इंडोनेशिया में। गोल्ड साउथ कोरिया ने जीता, इंडिया ने इसमें ब्रॉन्ज जीता, ध्यान रखना सिल्वर मिला इसमें मलेशिया को। ये तीन तीनों चारों चीज़ों काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलो सिल्वर तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन कहाँ पे हुआ गोल्ड और इंडिया ने कौन सा मेडल जीता ब्रॉन्ज, ये पता होना चाहिए आपको, ठीक है। और ये जिन लोगों को नहीं पता है, ये पीडीएफ जो है आप लोगों की टेलीग्राम जो है PARMAR OFFICERS उसमें अवेलेबल है।
भारत का सबसे लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर कौन बना है अभी? यूएसए या फिर अमेरिका बना है। World first nano urea plant has been inaugurated at Kalol Gujarat. Kalol, ये भी क्वेश्चन रिपीटेड है, आखिरी क्वेश्चन जिस पीडीएफ का दो सौ इक्यासवें नंबर वो भी यही है, ठीक है। तो कुछ हैं आपके रिपीटेड। तो world's first nano urea plant world का पहला है, ये कलोल गुजरात में बना है। India has joined first movers coalition, Bharat ने पहला ये फर्स्ट मूवर जो कोलिशन बना है, ये कोलिशन एक्चुअली में जो यूएसए के प्रेसिडेंट है जो बाइडन, उन्होंने वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का जो समिट हुआ कॉप ट्वेंटी सिक्स, उसमें इन्होंने बनाया इसको। और ये जो कोलिशन है इसलिए बनाया गया तो ताकि जो भी जहाँ से जो carbon major carbon emitting sectors हैं उनको लिमिट किया जा सके, इसलिए ये बनाया गया है, ठीक है। आईपीएल 2022 ऑरेंज कैप जॉस बटलर, ये तो सबको पता ही होगा। पर्पल कैप युजवेंद्र चहल, ठीक है, दोनों ही राजस्थान रॉयल्स के। Emerging player Umran Malik, I think Sunrise Sunrisers Hyderabad से थे, है ना। और जीता किसने आपको पता है, गुजरात जायंट्स ने, ठीक है। फिर अगर बात करें Shyok is the tributary of, तो श्योक किसकी सहायक नदी है? इंडस की। जैसे कि इंडस नदी है हमारी, इसकी मोस्टली अगर हम देखें झेलाम, झेलम, चिनाब, रवि, ब्यास, सतलज, सारी अगर हम देखें तो लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज हैं। Shyok is one of its right bank tribute tributaries, ठीक है। तो श्योक इसकी आपकी इंडस की ट्रिब्यूटरी हो गई और ये निकलती है रीमो ग्लेशियर से, जो कि पार्ट है सियाचिन ग्लेशियर का। Pandit Bhajan Sopori passed away, he was are, तो ऐसे क्वेश्चन काफ़ी पूछता है कि इनका अभी हाल ही में निधन हुआ, इनका संबंध किस क्षेत्र से है। तो पंडित भजन सापोरी ये संतूर आर्टिस्ट, ऐसे ही आपको ध्यान रखना है। पंडित शिव कुमार शर्मा, वो भी आपसे पूछ सकता है, ठीक है। तो वो भी संतूर आर्टिस्ट, वो भी ऊपर आपका है, वो भी अभी हम देखेंगे, ठीक है। तो which two ships have been decommissioned as Indian navy ships, किन किन दो शिप्स को अभी हाल ही में डी कमीशन कर दिया गया है इंडियन नेवी के द्वारा, I N S Nishank और I N S Akshay. World's first sorry world's most powerful super computer Frontier बन गया यूएसए। जापान का जो फुगाकू कंप्यूटर उसको पीछे छोड़ के फ्रंटियर जो है यूएसए का वो सबसे पावरफुल बन गया है। Sambhav portal has been launched by, तो संभव पोर्टल लॉन्च किया गया है ministry of commerce and industry के द्वारा। ज्ञानपीठ अवार्ड अभी हम लोग ऊपर देख चुके हैं दो हज़ार, हम्म, हम्म, अच्छा ठीक है, 2020 वाला था जो अपन लोगों ने इक्कीस देखा था, वो 2020 वाला था नीलमानी फूकन, और 2021 वाला ध्यान रखना दामोदर मौजी, और वो सेम चीज़ आपके असमीज पोएट है और ये कोंकणी पोएट, ठीक। World's environment day, world environment day की थीम की अगर बात करें, विश्व पर्यावरण दिवस जो कि हम मनाते हैं कब, पाँच जून को मनाते हैं, फिफ्थ जून को। इसकी थीम थी only one earth, only one earth. French Open super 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 important है, किसी न किसी या तो NDA तो CDS किसी में तो आएगा ही आएगा ये पक्का। फ्रेंच ओपन ये राफेल नडाल ने जीता मेन कैटेगरी में, और विमेन कैटेगरी में ईगा स्वेतक ने जीता। ईगा स्वेतक की कंट्री भी तुमसे पूछ सकता है कि किस कंट्री से बिलोंग करती है, तो ध्यान रखना ये पोलैंड से बिलोंग करती हैं। फिर अगर हम बात करें इन स्पेस का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, इन स्पेस का हेडक्वार्टर जो अभी इनॉग्रेट किया गया है वो अहमदाबाद में, ये भी क्वेश्चन रिपीटेड है, मतलब आगे आपका दिया हुआ है। तो अगर आप इन टोटल अगर देखोगे तो तकरीबन I think दो सौ सत्तर दो सौ साठ ऐसे आपके करंट अफेयर पढ़ेंगे।
पुनीत सागर कैंपेन किसके द्वारा स्टार्ट किया गया था? एनसीसी नेशनल कैडेट कॉर्प्स के द्वारा स्टार्ट किया गया था। To for what? To clean the beaches. तो जो बीचेस हैं, जो हमारे कोस्ट हैं, उनको साफ़ करने के लिए एनसीसी द्वारा लॉन्च किया गया था। एक्स खान क्वेस्ट ये किसके द्वारा कहाँ पे एक्सरसाइज हुई? ये मंगोलिया में हुई। अब ये क्यों आपसे पूछेगा? Because इसमें इंडियन आर्मी ने भी पार्टिसिपेट किया। क्या इंडियन आर्मी और मंगोलियन आर्मी के बीच एक्सरसाइज हुई? नहीं, ये काफ़ी सारी इसमें कंट्रीज़ के आर्मीज़ ने पार्टिसिपेट किया। तो सिर्फ ऐसा नहीं कि मंगोलियन आर्मी और इंडियन आर्मी के बीच हुई, इसमें इंडियन आर्मी ने भी पार्टिसिपेट किया एक्स खान क्वेस्ट में, मंगोलिया में हुई। First state to approve drone policy, तो ड्रोन पॉलिसी को अप्रूव करने वाला पहला राज्य हिमाचल प्रदेश। और हिमाचल प्रदेश आपने एक जगह और पढ़ा होगा कि first state to get smoke free, धुआं रहित Himachal Pradesh. My pad my right programme जो है विमेन हाइजीन के लिए लॉन्च किया है नाबार्ड ने। India's rank in environment performance index one eighty first rank इसका आया, इसमें ध्यान रखना डेनमार्क का फर्स्ट रैंक आया है, ठीक है। डेनमार्क का first rank, second UK, third Finland, वो सेकंड थर्ड भूल जाओ, बस बता दिया मैंने आपको, अगर बाई चांस आ जाता है, लेकिन फर्स्ट आपसे पूछेगा, अगर पूछेगा तो डेनमार्क और, और इंडिया का रैंक वन एटी, ठीक। अच्छा, आपको कमेंट बताना है कि एनवायरनमेंट परफॉर्मेंस इंडेक्स रिलीज़ कौन करता है, ठीक। अगला श्रेष्ठ स्कीम, ये किसके लिए लॉन्च की गई? Scheme for residential school. Residential school किसके लिए? मोस्टली जो एस सी एस टी जो कैटेगरी के जो Students हैं उनके लिए है। जैसे कि आप देखते हो ना नवोदय विद्यालय, तो उसी टाइप का है थोड़ा सा श्रेष्ठ स्कीम। और ये रेजिडेंशियल स्कूल प्रोवाइड करने के लिए, और किस मिनिस्ट्री ने ये पूछ सकता लॉन्च किया है, तो ministry of social justice and empowerment ने इसको लॉन्च किया श्रेष्ठ स्कीम को। संप्रीति जो एक्सरसाइज है वो किन दो देशों के बीच में हुई है? तो इंडिया और बांग्लादेश के बीच में हुई है, मतलब होगी जब ये मैंने बनाया तो मतलब बांग्लादेश में होनी थी, ठीक है, हो चुकी है अभी इंडिया और बांग्लादेश के बीच। Who has won forty eight La Roda international chess tournament? तो La Roda international chess tournament D Gukesh ने जीता है। आपसे ऐसे पूछ सकता है डी गुकेश का संबंध किस खेल से है? चेस से है। कुछ यहाँ पे आपके और current affairs देखते हैं, इसके बाद और हैं बोनस का मतलब ये समझना खत्म हो गया, अभी और हैं। और ये जो ब्लैक से लिखे गए हैं ये थोड़े से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखिएगा आप, ठीक है। तो अगर बात करें adviser to MOD, ministry of defence के लिए नए adviser Vinod Khandare, Miss World 2021 Karolina Bielawska Poland से हैं, ठीक, और जहाँ से आपकी ईगा स्वेतेक है। Best film in BAFTA BAFTA awards the power of dogs, chairman of I R D A I, तो इसके अध्यक्ष बने हैं जो आपकी इंडियन रेगुलेटरी डेवलपमेंट अथॉरिटी है, ये आपकी है देबाशीष पांडा, इसके नए चेयरमैन बने हैं। अगर बात करें बुक्स इन न्यूज़ में तो क्वीन ऑफ फायर रही है न्यूज़ में, देविका रंगचारी ने लिखी है, it is about Rani Lakshmibai. Queen of Indian pop ये विकास झा ने लिखी है, ये उषा उत्थुप जो सिंगर है उनकी बायोग्राफी है। On board my years in BCCI Ratnakar Shetty ने लिखी है। बिरसा मुंडा जनजाति जनजातीय नायक ये लिखी है आलोक चक्रवाल ने। और मिलेनियल योगी बुक लिखी है दीपम चैटर्जी ने।
बात करते हैं अगले करंट अफेयर 201, ठीक है, नहीं 200 के बाद जो है थोड़े से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बाकी ऊपर वाले भी हैं सारे, ठीक। 201 नंबर है, first country in the world to have warning printed on every cigarette. Her warning, देखो सिगरेट के पैकेट में तो लिखी रहती है वार्निंग, लेकिन अब सिगरेट में भी लिखी रहेगी। ये पहला कंट्री बना है Canada, C for cigarette, C for Canada. India's rank in global S D G index 2021, India का रैंक 121 है और फर्स्ट रैंक यहाँ पे आया फिनलैंड का। India's rank in world competitiveness index जो कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में रिलीज करता है आपका वर्ल्ड कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स, इंडिया का रैंक 37 आया, फर्स्ट रैंक डेनमार्क का। बात करें first Asian country to legalise marijuana या फिर कैनबिस, तो एक तरह का ड्रग्स आप बोल सकते हो अगर आपने देखा हो तो ड्रग के लिए मेनली यूज़ होता है, लेकिन ये मेडिकल पर्पस से भी यूज़ होता है, मेडिसिनल पर्पस से भी। तो फॉर मेडिसिनल पर्पस इसको लीगलाइज कर दिया है थाईलैंड ने, ठीक है, थाईलैंड ने। First country launch the rocket Zuljanah, जो जुलजना है रॉकेट, ये किसने लॉन्च किया? ईरान ने। Which I I T developed a robot named Homosep, किस आई I T ने होम होमोसेप नामक एक रोबोट डेवलप किया है? आई I T Madras ने। इंडिया का पहला वैक्सीन फॉर एनिमल्स, जानवरों के लिए पहला vaccine Anocovax. Europe will ban new petrol and diesel cars by which year, तो जो यूरोपियन यूनियन है उसने ये फैसला लिया है कि वो पेट्रोल और डीजल कार्स को कम्प्लीटली 2035 तक फेज़ आउट कर देगा, बैन कर देगा, ठीक है, यानी कि अब कम्प्लीटली इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में जो है रिलाई करने वाले हैं। स्पाइनी हॉर्नटेल जो है ये कहाँ, जो एक ड्रैगन फ्लाई एक तरह की, वो कहाँ पे स्पॉट की गई है? तो ड्रैगन फ्लाई मैं आपको जैसे बताऊँ, अगर आपने बरसात के टाइम पे ऐसे देखा होगा, एक ऐसा लंबा सा होता है और यहाँ पे पंख लगे होते हैं, देखा आपने, एक लंबा सा होता है झूम ऐसे आवाज़ करता है, या फिर जो बरसात जब होने वाली होती है तो ऊपर उड़ते रहते हैं काफ़ी ज़्यादा, तो वो एक तरह का ड्रैगन फ्लाई होता है। तो स्पाइनी हॉर्नटेल भी एक तरह का ड्रैगन फ्लाई है, एक रेयर ड्रैगन फ्लाई है जो कि कहीं बहुत दिनों से कहीं स्पॉट नहीं हुआ था, वो केरल में भी स्पॉट हुआ है। सिक्किम ने अपनी एक अभी स्टेट बटरफ्लाई नियुक्त की है, <laughs> नियुक्त की है इससे मेरा मतलब है कि अनाउंस किया कि हमारी स्टेट बटरफ्लाई होगी और ये है आपके ब्लू ड्यूक, ठीक है। अगर बात करें non permanent members of twenty twenty three to twenty four, non permanent members of, अच्छा यूएन की यहाँ पे बात हो रही है, ठीक है। यूएन में आपको पता है पाँच हमारे परमानेंट मेंबर्स हैं और टेन नॉन परमानेंट मेंबर्स होते हैं। इंडिया करेंटली अभी नॉन परमानेंट मेंबर है। नॉन परमानेंट मेंबर का जो टर्म होता है दो साल का होता है। इंडिया 2020 में इलेक्ट हुआ था इसमें, इसमें ठीक। तो बात करें इसमें नए नॉन परमानेंट मेंबर हैं जापान, इक्वाडोर, माल्टा, मोजाम्बिक और स्विट्ज़रलैंड। और अगर हम इसके परमानेंट मेंबर्स की बात करें तो ध्यान रखें जैसे रशिया हो गया, ठीक है, यूके, यूएसए, फ्रांस और चाइना, ठीक है, यानी कि जापान भी इसका परमानेंट मेंबर नहीं है। तो ये आपके पांच जो है परमानेंट मेंबर्स में आते हैं। फिर बात करें which organisation adopted Hindi language for the first time, तो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने इसको हिंदी को एज लैंग्वेज वहाँ पे अडॉप्ट कर लिया है। I two U two grouping किन चार देशों के बीच में, तो आई टू यानी इंडिया इसराइल, ठीक, आई टू you to तो यू एस ए और यू ए ई, सिर्फ इतना सिंपल है, राइट। तो यहाँ पे देख सकते हो आई दो है यहाँ पे इंडिया इसराइल और यू दो है यू एस ए और यू ए ई। फिर बात करें अग्नि फोर मिसाइल, तो अग्नि फोर मिसाइल ये एक सरफेस टू सरफेस मिसाइल है। रेंज ये लॉन्ग रेंज मिसाइल है, तकरीबन चार हज़ार किलोमीटर का इसका रेंज है।
एक न्यूक्लियर कैपेबल बैलिस्टिक मिसाइल है, ठीक। यही आपसे पूछेगा अगर पूछेगा तो सारी चीज़ें मैंने यहाँ पे लिख रखी हैं। Which country has announce digital nomad visa, तो डिजिटल नोमैड वीज़ा ये अनाउंस किया है इंडोनेशिया ने, ठीक है। यानी कि आपको घूमने वगैरह आना है तो उसके लिए डिजिटल नोमैड वीज़ा यहाँ पे इंडोनेशिया ने अनाउंस किया। फोर्टी फोर्थ चेस ओलंपियाड, पहली बार भारत में कोई ओलंपि चेस का ओलंपियाड यहाँ पे हुआ है, जो कि चवालीसवां नंबर का ओलंपियाड हुआ है। दो मामलों में इंपॉर्टेंट है, पहली पहला इंडिया में हुआ, दूसरी बात पहली बार इसमें टॉर्च रिले रखा गया, जैसे नहीं मसाल होती है ओलंपिक्स में, वैसे ही पहली बार इसमें रखा गया, जो कि इसके स्टार्टर रहे हैं विश्वनाथन आनंद। इंडिया में हुआ है चेन्नई में, इंडिया के चेन्नई में पहली बार हुआ है, और ये पहले शेड्यूल हुआ था रशिया में, फिर इस पोस्टपोन हुआ, लेकिन वॉर इनका एंड he नहीं हो रहा यूक्रेन के साथ, इसी वजह से इसको इंडिया में शिफ्ट किया गया और पीएम मोदी जो है ये उन्होंने ओपन किया, ठीक है। फर्स्ट एयरपोर्ट टू और इसमें डी गुकेश और ध्यान रखना आर प्रज्ञानंद, जो तीन बार जो नंबर वन चेस में है कौन का, जो आपके नॉर्वे के मैग्नस कार्लसन है, उनको तीन बार लगातार हराया उन्होंने, ठीक है। First airport to run entirely on hydro and solar power, Indira Gandhi international airport जो है पहला एयरपोर्ट बना है to run entirely on hydro and solar power. Hydro मतलब जो पानी के थ्रू एनर्जी जनरेट होती है, सोलर मतलब जो सनलाइट के थ्रू जो एनर्जी जनरेट होती है। नूरी सैटेलाइट किसने लॉन्च किया? साउथ कोरिया ने। जी नॉर्थ कोरिया तो सिर्फ रॉकेट ही मार सकता है, ठीक है, सैटेलाइट लॉन्च करेगा साउथ कोरिया, ठीक। जी ट्वेंटी समिट 2022 कहाँ, ये यहाँ पे करेक्शन करना है आपको, ये 2022 नहीं 2023 होगा। एक्चुअली 2000 दिसंबर 2001 दिसंबर 2022 को इंडिया मेंबरशिप ले लेगा, किससे? इंडोनेशिया से, लेकिन एक्चुअल में 2023 में होस्ट करेगा, तो 2023 यहाँ पे करना, 2022 में ये बाली इंडोनेशिया में होगी, बाली इंडोनेशिया ध्यान रखना, 2022 में ही मेंबरशिप मिल जाएगी दिसंबर में, लेकिन होस्ट 2023 में। ये बहुत इंपॉर्टेंट because India जानबूझ के इसको जम्मू कश्मीर में करेगा ताकि हमारे बेटे की जल सके। India's top most oil supplier, और जम्मू कश्मीर में हमारी इन्वेस्टमेंट भी बढ़ सके, ठीक है, ऑब्वियस सी बात है। India's top most oil supplier Iraq है। अब ये ऐसा नहीं कि चेंज हुआ, पहले भी इराक ही था, लेकिन इस वजह से ये पूछ सकता है because जो सेकंड नंबर पे पहले सऊदी अरेबिया से हम करते थे, लेकिन सेकंड नंबर पे रशिया आ गया, तो मतलब इतना हमारा टेंशन इंक्रीज़ हुआ। रशिया वहाँ पे तो सप्लाई कर नहीं रहा उतना यूक्रेन में, तो हमने फ़ायदा उठाते हुए, मौके का फ़ायदा उठाते हुए रशिया से यहाँ पे हम इंपोर्ट करने लगे। रशिया से सस्ते में मिल जाएगा और यूएस की ऐसी की तैसी सैंक्शन लगाता रहता अपने फ़ायदे के लिए कुछ भी, ठीक है। तो अब हम इंडिया तो डरते तो है नहीं, तो इसी वजह से हम रशिया से इम्पोर्ट कर रहे हैं, और इसी वजह से रशिया जो है टॉप मोस्ट एक्सपोर्टर बन सके या फिर टॉप मोस्ट सोर्स बन चुका है इंडिया का ऑयल, क्रूड ऑयल का। India's rank in global gold recycling, तो ग्लोबल गोल्ड रिसाइकलिंग में इंडिया की रैंक है fourth. In union government has mandated how many years health insurance plan for surrogate mothers, तीन, आ, तीन साल का, ठीक है, तीन साल का यहाँ पे health insurance plan surrogate mothers का अनाउंस किया है यूनियन गवर्नमेंट ने। ग्लोबल लिवेबिलिटी इंडेक्स यानी कि सबसे अच्छी सिटी कौन सी रहने के लिए, तो वियना है।
नीति आयोग के नए सीईओ इंपॉर्टेंट है भी काफ़ी ज़्यादा, खासकर NDA एग्जाम पर्सपेक्टिव से, परमेश्वरन अय्यर, ठीक है, सीईओ बने परमेश्वरन अय्यर। अगर बात करें वाइस चेयरमैन की तो वो बने सुमन बेरी, ठीक। अगर बात करें which country, और पहले सीईओ थे आपके अमिताभ कांत, जो कि अभी शेरपा फुल टाइम या फिर परमानेंट शेरपा बन चुके हैं जी ट्वेंटी जो समिट होस्ट करेगा ना इंडिया, ठीक है, तो उसी के लिए because अब काफ़ी ज़्यादा काम बढ़ गया उसमें, तो शेरपा जो नियुक्त किए गए हैं, अभी हम आगे देखेंगे Amitabh Kant. Which country is building coral shaped floating city, तो coral shaped floating city Oceanix ये मालदीव्स बना रहा है, because जो आपका वाटर लेवल सी लेवल जो इंक्रीज, because island जो कंट्रीज़ है उनको बहुत खतरा है कि सी लेवल राइज है, तो इसी वजह से ये डेवलप कर रहा है फ्लोटिंग सिटी ओसेनिक्स मालदीव्स, ठीक है। अच्छा आप ये बताओ कि कौन सा डिग्री चैनल है, मैंने आपको ज्योग्राफी के वन शॉट लेक्चर में बताया था कि कौन सा डिग्री चैनल है जो लक्षद्वीप आइलैंड्स को माल, माल, मालदीव से अलग करता है। अभ्यास is a, तो अभ्यास क्या है, तो अभ्यास एक तरह का इंडिजिनस अनमैंड एरियल टारगेट है, ठीक है, अनमैंड एरियल टारगेट है, ये चीज़ ध्यान रखना। ऐसे हीट करके भी लिख सकता है, हाई स्पीड एरियल टारगेट, ठीक है, हाई स्पीड एरियल टारगेट भी, ये भी ध्यान रखना। फिर अगर बात करें first prize in national MSME award, तो एमएसएमई का ही फुल फॉर्म पहले पता होना चाहिए, micro small and medium enterprises. एक बार CAPF में पूछ लिया था, तो नेशनल I think है CAPF में और CDS में, तो नेशनल एमएसएमई, खैर ये आपको पता होना चाहिए, नेशनल एमएसएमई अवार्ड 2022 ओडिशा ने जीता, जो लघु उद्योग होते हैं उनके लिए, ठीक। New DG of NIA, तो नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के नए डीजी बने director general Dinkar Gupta. First mountaineer to ascend Mount Annapurna without oxygen, बिना ऑक्सीजन के चढ़ चढ़ाई करने वाले अन्नपूर्णा में ये बने इंडिया के हैं, ध्यान रखना, इंडिया के हैं स्कालजांग रिग्जिन। आपको ये नाम सुन के ऐसा ना लगे कि किसी और देश के, इंडिया के ही हैं, Skalzang Rigzin. UN ocean conference 2022 किसने होस्ट, कौन होस्ट करेगा? पोर्चुगल, और को होस्ट करेगा Kenya, Portugal and Kenya, UN ocean conference 2022। First state to publish region specific red list, तो हम IUCN, ठीक है, कि उसकी रेड लिस्ट पढ़ते हैं जिसमें कि endangered, critically endangered, vulnerable, least concern, ये सारी पूरी कैटेगरीज होती हैं। तो वैसे ही रीजन स्पेसिफिक फॉर बर्ड्स ये लॉन्च किया है केरल ने। First women president of federation of international cricketers association, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, इंपॉर्टेंट, ठीक है, नोट करना इसको। लीजा स्थालेकर कहाँ की हैं? ऑस्ट्रेलिया की। कंट्री भी पूछ लेता है आपसे, ध्यान रखना ये ऑस्ट्रेलिया की हैं। Last state to implement one nation one ration card, तो one nation one ration card central government scheme लाई थी ताकि कोई कहीं भी, भी जा सके और राशन वाली सुविधा उपलब्ध हो सके उसको। तो ये सबसे लास्ट स्टेट इसको एक्सेप्ट करने वाला बना है असम लॉन्च, ठीक है, इसको इम्प्लीमेंट करने वाला। First airport to launch vertical axis wind turbine and solar PV hybrid solar mill, ये बना है Chhatrapati Shivaji Maharaj airport. New age limit for chief of defence staff, तो जो CDS आपको पता है जनरल बिपिन रावत थे, लेकिन अब वो अब नहीं रहे तो तब से पोस्ट खाली पड़ी है, तो उसी के रिगार्डिंग कुछ यहाँ पे एलिजिबिलिटी कंडीशन सेंट्रल गवर्नमेंट ने अनाउंस की है, जिसमें कि एक ये है कि 62 से ज़्यादा उम्र नहीं होनी चाहिए 62 से कम उम्र होनी चाहिए। जनरल के पोस्ट पे या फिर लेफ्टी जन लेफ्टिनेंट जनरल के पोस्ट पे तो हो, या फिर रिटायर्ड वाला भी बन सकता है CDS, ये चीज़ ध्यान रखना, ठीक है। और मैक्सिमम लिमिट जो सेट की गई है वह है सिक्सटी फाइव साल की, ठीक है, पैंसठ साल की। हर्मिट क्या है? तो हर्मिट एक तरह का स्पाईवेयर है, वहाँ पे हो सकता है मालवेयर भी लिख दे, तो स्पाईवेयर मालवेयर ही ध्यान रखना, ठीक। ऑलमोस्ट सिमिलर है, सिमिलर है, सेम नहीं बोलेंगे। जैसे मालवेयर में क्या होता है कि स्पाईवेयर इंडक्ट कर दिया आपके सिस्टम में और आपसे कोई मनी चा मनी डिमांड कर रहे हैं, तो that will be called as ransomware, उसको एक्चुअली बोलते हैं। स्पाईवेयर मालवेयर एक, एक चीज़ होगी ऑलमोस्ट, बट रैंसमवेयर जो मैंने आपको चीज़ बताई कि मनी डिमांड करना वो रैंसमवेयर होता है। उस मनी जो डिमांडेड मनी होती है उसको रैंसम बोलते हैं, ठीक है। Scientific adviser to Joe Biden India की बनी है, इस वजह से इंपॉर्टेंट है, आरती प्रभाकर। 248 नंबर देखो, वेस्ट सेती पावर प्रोजेक्ट, ये इंडिया बिल्ड करेगा नेपाल में, because China इसको बिल्ड करने वाला था पहले और चाइना ने इसको इसमें क्विट कर दिया, तो इंडिया इसको बिल्ड करेगा। नून चोगा, नून चोगा एक्चुअली एक बेबी एनिमल का रिमेन्स या फिर फॉसिल मिला है कनाडा के यूकॉन टेरिटरी में, ठीक है। नून चोगा बिग बेबी एनिमल है, मतलब छोटा हाथी की तरह लगता है, ठीक है। वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे पाँच जून को अभी हमने देखा और इसकी थीम ओनली वन थी। सानपति गुरु नायडू is related to, तो ये सानपति गुरु नायडू संबंधित है आपके वेट लिफ्टिंग से, और ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा सानपति गुरु नायडू वाला, ठीक है, वेट लिफ्टिंग। और क्यों ये इंपॉर्टेंट है? Because इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है, तो जो भी यूथ चैम्पियनशिप होती है वेट लिफ्टिंग की, तो पहले इंडियन बने जिन्होंने इसमें गोल्ड मेडल जीता है, तो ध्यान रखना सेनापति गुरु नायडू। अगला क्वेश्चन है अंडर, और अगर ये पूछे कि हाँ कहाँ पे हुआ, तो ध्यान रखना मेक्सिको में ही हुआ था, ठीक है, मेक्सिको में। Under Bharat Gaurav programme Indian Railway has started first private train from Coimbatore to Shirdi, ठीक है। A R three zero three eight is I, तो ये क्या है, एक तरह का सन स्पॉट है, ठीक है, यानी कि जो हमारा सन है उसमें कई सारे स्पॉट्स हैं, ठीक है, अगर जिन लोगों को नहीं पता तो ये एक स्पॉट है जो अभी रिसेंटली डिस्कवर किया गया, काफ़ी बड़ा स्पॉट है A R three zero three eight. अब वहाँ पे पता है क्या लिख देगा, ये एक वीट की वैरायटी है, ये एक एस्टेरॉयड है, ऐसे करके, तो ध्यान रखना एक सन स्पॉट है। First women chairperson of Press Council of India, तो ये बनी है रंजना प्रकाश देसाई, पहली विमेन चेयरपर्सन, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है because पहली विमेन बनी है प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया की। 255 है बुक बिजनेस ऑफ स्पोर्ट्स किसने लिखी है, ये लिखा नहीं है, तो यहाँ पे सभी लोग ऐड कर लेंगे, काफ़ी Students कमेंट भी कर रहे थे, पर्सनली मैसेज भी कर रहे थे, ध्यान रखना इसका विनीत कार्निक, ठीक है, विनीत कार्निक ने लिखी है। योगा डे जो 21 जून को मनाते हैं उसकी थीम क्या है इस बार, तो योगा फॉर ह्यूमैनिटी है। ध्यान रखना 21 जून को हम योगा डे मनाते हैं, क्यों मनाते हैं? Because northern hemisphere में मैंने पूरा आपको पढ़ाया था ज्योग्राफी में, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में हमारा ये सबसे बड़ा दिन होता है because tropic of cancer पे सन की जो है ओवर हेड रेस पड़ती है, इसलिए, ठीक है। तो योगा फॉर ह्यूमैनिटी इसकी थीम थी। Indian National Space Promotion and Authorisation Centre in space का फुल फॉर्म होता है। हेडक्वार्टर तो अभी हम ऊपर देख के आ ही रहे हैं कि अहमदाबाद में, ठीक है, तो अभी हमने देखा हेड हेडक्वार्टर इसका अहमदाबाद में सेटअप किया गया, इसका फुल फॉर्म देख लो, Indian National Space Promotion and Authorisation Centre.
एनवायरनमेंट परफॉर्मेंस इंडेक्स ये भी हम ऊपर देख चुके हैं, इंडिया का रैंक 180, डेनमार्क ने टॉप किया, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने इसको रिलीज़ किया है। Who has been appointed as under secretary general of UN, तो रबाब फातिमा को ये अपॉइंट किया गया under secretary general of United Nations. Book Loktantra के स्वर कंटेन्स द स्पीचेस ऑफ, तो लोकतंत्र के स्वर जो एक किताब है ये इसमें किसकी स्पीचेस हैं, तो रामनाथ कोविंद जो हमारे फॉर्मर प्रेसिडेंट थे वो उनके यहाँ पे स्पीचेस हैं, ठीक है। Who received O Henry prize 2022, तो ओ हेनरी प्राइज़ अमर मित्रा जी को मिला है। ये एक्चुअली प्राइज़ अगर मैं बात करूँ लिटरेरी वर्क के लिए मिलता है और अमर मित्रा जो बंगाली राइटर हैं उनको ये मिला है, ठीक है। इनका ऐसा एक राइटिंग था गाँव बूढ़ो करके, एक बार कंफर्म कर लेना, I think ऐसे ही था, गाँव, गाँव था, पहला वर्ड था गाँव और गाँव बूढ़ो ये था शायद I think, ठीक है। एक बार और कंफर्म कर लेना गूगल करके इसको। ओ हेनरी प्राइज़ 2022 अमर मित्रा को मिला है। ये बंगाली राइटर थे जिन्होंने काफ़ी साल पहले ये एक लिखी थी गाँव बूढ़ो करके, ठीक है। फिर पंडित शिव कुमार शर्मा बिलोंग्स टू, ये बनारस का, ये संतूर आर्टिस्ट हैं पहली बात तो, और ये बनारस घराना से बिलोंग करते हैं। ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, because इनके हाल ही में भी डेथ हुई थी। First country to give legal rights to animal, Ecuador, ये पहला कंट्री है जो जिसने कि एनिमल्स को लीगल राइट दिया। मिस इंडिया 2022 के खिताब सिनी शेट्टी ने जीता जो कि कर्नाटका से बिलोंग करती हैं। Best performance states in startup ranking 2021 Gujarat और Karnataka. Shinzo Abe was the former prime minister of Japan. तो अभी क्यों इंपॉर्टेंट है, because इनकी आपको पता है गोली मार के हत्या कर दी गई थी और पद्म विभूषण इनको इंडिया ने नवाजा था पद्म विभूषण से। पद्म विभूषण हमारे इंडिया का सेकेंड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है after Bharat Ratna. PM Modi has unveiled the statue of Alluri Sitaram Raju in, तो अल्लूरी सीताराम राजू जी का पीएम मोदी जी ने स्टैच्यू अनवील किया आंध्र प्रदेश में। New sherpa of G twenty अभी मैंने आपको बताया अमिताभ कांत, because इसके पहले से भी शेरपा थे जैसे पीयूष गोयल हो गए हमारे ये सारे लोग, लेकिन अब क्योंकि अब शेरपा होता कौन है भाई, जो ग्राउंड वर्क करता है ना, सारी चीज़ें फील्ड वर्क पॉलिसी इनपुट्स देता है, ये होता है शेरपा का काम। ये अमिताभ कांत जो कि पूर्व सीईओ थे हमारे आ, आ, इसके नीति आयोग के और फॉर्मर आपके आईएएस ऑफिसर भी थे ये, ठीक है, केरला कैडर से, तो इन्हें नया शेरपा बनाया गया है। सुरक्षा मंथन 2022 has been organised by Indian Army in Jodhpur. तो एक तरह की एक्सरसाइज है जो कि इंडियन आर्मी के द्वारा कंडक्ट की गई, ऑर्गेनाइज की गई जोधपुर राजस्थान में। अगले पेज में आ जाते हैं, आखिरी पेज में आ जाते हैं अपने 270। The statue of peace of statue of peace of Ramanujacharya ये कहाँ पे इनॉग्रेट किया गया? ध्यान रखना ये तेलंगाना में, में भी इनॉग्रेट किया गया और श्रीनगर में भी। रामानुजाचार्य का statue of peace, statue of equality आपका सरदार वल्लभ भाई पटेल जी का 182 मीटर्स का, बट ये रामानुजाचार्य का है, ठीक है जी। स्टैच्यू ऑफ पीस क्यों बोलते हैं इसको? Because इन्होंने पीस के लिए बहुत काम किया था, पीस एंड इक्वालिटी के लिए, समानता के लिए, ठीक है, खासकर जो दलित वर्ग था उसके लिए। पृथ्वी टू एक क्या है, एक शॉर्ट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल है, ठीक।
आपसे पूछ सकता है question potentilla sorry potential potentilla delphinium ranunculus ये किस, जो recently seen in news are a variety of तो ये फ्लावर्स की आपकी वैरायटी है। Who has received the Ayurveda award at by UK parliament Tanuja Nesari को ये अवार्ड मिला, Ayurveda award. Youngest speaker of any legislative assembly Rahul Narwekar बने, जो कि महाराष्ट्र जो लेजिस्लेटिव असेंबली उसके स्पीकर बने। Pandit Gopinath Nair who passed away was a freedom fighter ये फ्रीडम फाइटर थे। Varinder Singh who passed away recently was a ये वरिंदर सिंह कौन थे? हॉकी प्लेयर ठीक है, ऐसे रखो मिल्खा सिंह, वैसे वरिंदर सिंह। फिर अगर बात करें कैपस्टोन जो कि अभी हाल ही में सुर्खियों में रहा, वो क्या था? वो एक सैटेलाइट था नासा का। क्या था ये मतलब कहाँ, किस चीज़ का सैटेलाइट था? तो एक लूनर ऑब्जर्वेशन, जैसे कि हमने अर्थ ऑब्जर्वेशन बोलते हैं, जो अर्थ को ऑब्जर्व करेगी, वैसे ही लूनर ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट, यानी कि चंद्रमा को ऑब्जर्व करेगी, मून को। Deepak Punia is related to wrestling. Neo bank एक क्या है? नियो बैंक एक तरह का ब्रांचलेस बैंक है, वो बैंक जिसकी कोई ब्रांच नहीं होती उसको नियो बैंक बोलते हैं। Cheetah will be relocated at, तो चीताओं को रीलोकेट किया जाएगा कूनो नेशनल पार्क एमपी जो कि पड़ता है। और ये तो हम देख चुके हैं कि वर्ल्ड का first liquid nano urea plant कहाँ पे, कलोल गुजरात में इनॉग्रेट किया गया है। तो अब यहाँ पे इतना ही करंट अफेयर क्वेश्चन है, लेकिन हमने स्टार्ट कहाँ से किया था, 141 से, यानी हमारे आधे करंट अफेयर ऊपर के और बाकी उनको भी आपको करवा देता हूँ जल्दी से, लेकिन ये आखिरी वाले थोड़ा ज़्यादा इंपॉर्टेंट इस वजह से पहले करवाया। बाकी ये पीडीएफ आपको PARMAR OFFICERS टेलीग्राम पे मिल जाएगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। तो पहला क्वेश्चन है आपका, न्यू चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन बने अभी? राजीव कुमार, पहले मुख्य सूचना आयुक्त, सूचना आयुक्त नहीं चुनाव आयुक्त होगा, ठीक है, वो चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर होता है, सूचना आयुक्त, ये आपके चुनाव आयुक्त। थॉमस कप 2021 सबसे पहले किससे संबंधित है? बैडमिंटन से। बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए because India ने पहली बार इसको जीता है, इंडिया ने इंडोनेशिया को हरा के जीता है पहली बार। कहाँ हुआ था? थाईलैंड ने। सबसे ज़्यादा बार किसने जीता? इंडोनेशिया में। ये थॉमस कप मेन का होता है, ऐसे ही सिमिलर ही बैडमिंटन का विमेन का होता है ऊबर कप या फिर उबेर कप, जो भी प्रोनाउंस करो वहाँ पे प्रोनाउंस करने के लिए नहीं आएगा। साउथ कोरिया ने जीता है। First women president of Hungary, Hungary की पहली महिला राष्ट्रपति Katalin Novak. Which wildlife sanctuary has become fourth tiger reserve of Rajasthan? तो कौन सी सेंचुरी चौथी टाइगर रिजर्व बनी है? Ramgarh Vishdhari wild life sanctuary. आपसे पूछ सकता है कहाँ लोकेटेड है? राजस्थान में। First Asian member country of NATO cyber defence group. तो नाटो साइबर, नाटो का जो पहली बात तो पता होनी चाहिए नाटो क्या है। तो नाटो एक ग्रुपिंग है कुछ कंट्रीज़ का, जो कि आप ये बोल सकते हो कि जैसे नहीं कि कुछ दोस्त हमारे ग्रुपिंग बना लेते हैं कि अगर हम में से किसी पे भी किसी आँच आई, किसी ने हाथ लगाया तो हम सब मिलके उस पर टूट पड़ेंगे, तो ये टाइप मान सकते हो। ये न्यूज़ में रशिया यूक्रेन वॉर की वजह से है, ठीक। तो नेटो जो है इसका पहले तो पता होना चाहिए ब्रुसेल्स बेल्जियम में इसका हेडक्वार्टर है, ठीक। और ये इसका एक साइबर DEFENCE ग्रुप है जिसमें साउथ कोरिया को भी शामिल कर लिया गया है। सिंपल नॉर्थ कोरिया को तो किया ही नहीं जाएगा, ठीक है, वो तो अपनी अलग ही अकड़ में रहता है। फर्स्ट इंडियन कौन? किम जॉन उन, है ना। First Indian to win the Booker Prize Geetanjali Shree, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है because पहली इंडियन बनी है Booker Prize, first Indian to win, और ये मतलब एक्चुअली हिंदी कैटेगरी में, ठीक है, पहली किसी हिंदी नॉवल को जो है ये बुकर प्राइज़ मिला है, तो गीतांजलि श्री।
कौन सी हिंदी किताब है? रेत समाधि हिंदी का की किताब है। इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट किया डेजी रॉकवेल ने, नाम दिया टूम्ब ऑफ सैंड। तो दोनों लोगों को कॉमन मिला Booker Prize, Geetanjali Shree, Daisy Rockwell. World press freedom यानी विश्व प्रेस सूचकांक जिसको बोलते हैं, वो किसको सबसे टॉप किसने किया उसमें? वन फिफ्टी एथ नंबर पे इंडिया रहा, एक सौ अस्सी देशों में फर्स्ट नॉर्वे रहा और इसको पब्लिश करता है रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स। सेकंड पे डेनमार्क रहा। इंडियन आर्मीज फर्स्ट वुमेन ये हम लोग देख ही चुके हैं, अभिलाषा बारक बनी है। First Indian state to roll out drone in health care, Uttarakhand ये पहला स्टेट बना है जिसने हेल्थ केयर सेक्टर में ड्रोन लेके आया system, Uttarakhand. BRICS countries new development bank NDB will open its first regional office in which state? Gujarat में। न्यू डेवलपमेंट बैंक अपना पहला रीजनल ऑफिस, अगर इसके हेडक्वार्टर की बात करें ये शंघाई चाइना में, कहाँ पे? शंघाई। न्यू डेवलपमेंट बैंक एक ब्रिक्स कंट्रीज़ का बैंक है। ब्रिक्स का मतलब क्या है? ब्रिक्स एक ग्रुपिंग है जिसमें ब्राज़ील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका है। साउथ अफ्रीका इसमें 2010 में शामिल हुआ था, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। इसका जो बैंक है न्यू डेवलपमेंट बैंक, इसका हेडक्वार्टर शंघाई चाइना में है। आगे बात करते हैं super computer inaugurated by N I T Trichy, Paramporul. Anti ship version of BrahMos supersonic cruise missile test fired by navy, तो नेवी के द्वारा ये anti ship version BrahMos supersonic cruise missile को टेस्ट फायर किया गया है, जिसकी रेंज साढ़े तीन सौ किलोमीटर है। India's first indigenous aircraft carrier, स्वदेशी निर्मित आप बोल सकते हो एयरक्राफ्ट कैरियर है I N S Vikrant, जिसको कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड ने बनाया है। इटालियन ओपन, तो जो भी इंपॉर्टेंट ओपन होते हैं बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से। तो अगर हम बात कर रहे हैं, एक सेकंड रुकिए जरा, हम्म, चलो, तो अगर बात करें इटालियन ओपन की, तो इसे मेन कैटेगरी में जीता है नोवाक जोकोविच ने और विमेन कैटेगरी में जीता है ईगा स्वेतेक ने, जो कि पोलैंड की हैं। तो हमने देखा था फ्रेंच ओपन में विमेन कैटेगरी में ईगा स्वेतेक ने जीता और इटालियन ओपन में विमेन कैटेगरी में ईगा स्वेतेक ने ही जीता। Nikhat Zareen is related to boxing, जिनका गूगल का भी एडवर्टाइज भी आता है, नहीं आपने देखा होगा। तो ये जम्मू कश्मीर से बिलोंग करती हैं। Won gold in I B A's in international boxing association boxing championship, जो कि टर्की के इस्तांबुल में हुई थी। इंडियाज़ फर्स्ट लैवेंडर फेस्टिवल, तो लैवेंडर आपने देखा होगा, लैवेंडर के रूम फ्रेशनर वगैरह आते हैं, तो लैवेंडर क्या होता है, एक तरह का फूल होता है। तो ये पहला लैवेंडर फेस्टिवल कहाँ पे मनाया जाएगा? जम्मू और कश्मीर में। पुलित्जर प्राइज़ 2022 किसको मिला? पोस्टहुमसली, यानी कि उनकी डेथ के बाद डेनिस डेनिश नहीं दानिश सिद्दीकी को। पब्लिक सर्विस के लिए मिला वॉशिंगटन पोस्ट को। रॉयल गोल्ड मेडल ये मिला बालकृष्ण दोषी को, जो कि आर्किटेक्ट हैं ये, ठीक है। First Indian to declared saint by Vatican, तो वेटिकन के द्वारा पहले सेंट या फिर पहले पोप डिक्लेयर किए जाने वाले देव सहायम पिल्लई, देव सहायम पिल्लई जो कि केरल से बिलोंग करते थे, उनको जो है पोप, एक पोप की उपाधि दी गई है वेटिकन। ये अब नहीं रहे, जाहिर सी बात है, बहुत पहले पास हो चुके हैं ये, ठीक है।
Order of British Empire Award, तो Order of British Empire Award ये मिला अजय पिरामल, जो कि पिरामल ग्रुप है जिसकी आप काफ़ी सारी मेडिसिन वगैरह भी खाते हो, तो उस ग्रुप के चेयरमैन है, उनको ही मिला Order of British Award. Yuri Averbakh who died recently was an, तो ये इनका भी हाल ही में निधन हुआ, कौन थे? चेस ग्रैंड मास्टर थे रशिया से। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगला वाला पंडित शिव कुमार शर्मा किससे संबंधित है? संतूर सभी हमने देखा, बनारस घराना से। Russia was recently, Russia has recently withdrawn itself from, तो U N W T United Nation World Trade Organization से खुद को इसने विदड्रॉ कर लिया है रशिया ने। Laureus World Sports Person of the Year 2022 का अवार्ड मिला मैक्स वर्स्ट, वर्स्ट, मैक्स वर्स्टेपन को। New vice chairman of NITI Aayog Suman Bery बने। सीईओ अगर हम बात करें बने हैं आपके परमेश्वरन अय्यर, अगर वाइस चेयरमैन की बात करें सुमन बेरी बने। New prime minister of Australia Anthony Albanese, A से ऑस्ट्रेलिया, ए से एंथनी अल्बनीज, रटने की ज़रूरत नहीं है, बस देख लो इसको, ठीक। Harsha Sarath Garuda is related to which sport, तो इन्होंने भी गोल्ड मेडल जीता इंटरनेशनल वर्ल्ड जो आपका वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप होता है उसमें, तो ये सबके संबंधित है वेट लिफ्टिंग से, ठीक। अगर बात करें India's first mission to Venus planet, तो शुक्र ग्रह के लिए पहला हमारा जो मिशन है वो है, उसका नाम ही शुक्रयान है। फर्स्ट स्मोक फ्री स्टेट अभी हमने देखा Himachal Pradesh. First state इंडीज first India's first indigenous hydrogen fuelled electric vessel is built by, तो भारत का पहला स्वदेशी निर्मित हाइड्रोजन फ्यूल्ड इलेक्ट्रिक वेसल ये बनाया बनाया गया है कोचिन शिपयार्ड के द्वारा। नेटो की ये दो एक्सरसाइजेज होती हैं, पता होनी चाहिए तुम्हें, डिफेंडर यूरोप और स्विफ्ट रिस्पॉन्स, जो कि ये पोलैंड में हुई स्विफ्ट रिस्पॉन्स। आपसे पूछ सकता है कि ये किस ऑर्गेनाइजेशन की एक्सरसाइजेज हैं, तो नेटो की है। What is Swathi recently seen in news, तो स्वाति क्या है? तो स्वाति एक वेपन लोकेटिंग रडार है, यानी कि जो आपके वेपन्स होते हैं उनको लोकेट करने का एक रडार सिस्टम है। वेपन तो समझते हो ना जो शस्त्र होते हैं, ठीक है, तो उनको लोकेट करने का ये आपका रडार सिस्टम है Swathi. Indigenously indigenously built warship Surat and Udaygiri inducted in, ये किसमें इंडक्ट की गई? नेवी में। India's first space rocket Vikram one made by Skyroot space Aerospace Limited, ठीक है जी। फिर अगर हम बात करें कॉर्पोरेट एक्सरसाइज, तो ये इंडिया और बांग्लादेश के बीच में एक्चुअली जो कॉर्पोरेट एक्सरसाइज है ये इंडिया मल्टीपल कंट्रीज़ के साथ करता है, बांग्लादेश के साथ, कभी इंडोनेशिया के साथ। तो अगर हम बात करें जो थर्टी सिक्स वाली है वो बांग्लादेश के साथ हुई, जो थर्टी एट्थ वाली रिसेंट में हुई जून के महीने में वो इंडोनेशिया के साथ हुई, तो उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं अगर देखें तो। एक्सरसाइज बोंगो सागर ये इंपॉर्टेंट है इंडिया और बांग्लादेश के बीच में ही। First of kind stimulation based training centre WARDC, जिसका फुल फॉर्म है war game research and development centre, ये कहाँ पे इनॉग्रेट किया गया? न्यू दिल्ली में। थर्टी एट देखते हैं, second Indian Nordic summit. Nordic countries जो होती हैं जिनमें कि आपके मुल्क में जैसे डेनमार्क हो गई, ये सारी कंट्रीज़ इसमें आती हैं नॉर्डिक कंट्रीज़ में, डेनमार्क, स्वीडन, ये सारी कंट्रीज़, फिनलैंड। तो ये कहाँ पे हुआ? कोपेनहेगन के, कोपेनहेगन ये आपका डेनमार्क में है। फिर अगर हम बात करें शेख खलीफा बिन जायद अल नहयान, इनको कहाँ, जो अभी जिनका हाल ही में निधन हो गया, ये किस देश के दूसरे राष्ट्रपति थे? तो ये यूएई के, और इस इनके उपलक्ष्य में, इनके मरने के उपलक्ष्य में या फिर शोक में, उपलक्ष्य तो नहीं बोलेंगे, शोक में भारत ने एक दिन का यहाँ पे शोक मनाया था, अवकाश रखा था, ठीक है। First state to set up a gene bank project, Maharashtra जो है आपका पहला राज्य बना जिसने जीन बैंक प्रोजेक्ट को सेटअप किया। इंडियाज़ फर्स्ट अमृत सरोवर कहाँ पे कंस्ट्रक्ट किया गया? यूपी में, उत्तर प्रदेश में। ये अमृत सरोवर है क्या? तो इंडिया जो है पचहत्तर अमृत सरोवर सरोवर बनाएगा। आपको पता है भारत अमृत काल को सेलिब्रेट कर रहा है। अमृत काल मतलब हमारे आज़ादी के पचहत्तर वर्ष पूरे होने के उपलक्ष्य में अब इंडिया ऑल ओवर इंडिया मतलब पचहत्तर अमृत सरोवर बनाए जाएंगे, जो पहला यूपी के रामगढ़ डिस्ट्रिक्ट में बनाया गया है। Fourth sorry fourth Quad summit कहाँ पे हुई? टोक्यो जापान में। अभी हमने देखा था क्यू चैम्प इनिशिएटिव भी स्टार्ट हुआ regarding climate change. Last stealth destroyer launch under project fifteen भी, जिसको हम विशाखापट्टनम कैटेगरी भी बोलते हैं, I N S सूरत इस ये लॉन्च की इसके अंडर में। वर्ल्ड स्नूकर चैंपियनशिप अगर बात करें रॉनी ओ सुलिवन ने, और ये ध्यान रखना कि कि आपका किसने बनाया था I N S सूरत, तो ये आपका बना था मेजगोंग डॉग शिप बिल्डर्स के द्वारा। वर्ल्ड स्नूकर चैंपियनशिप ये जीता रॉनी ओ सुलिवन ने, अभी हमने देखा यूएसए से बिलोंग करते हैं। संतोष ट्रॉफी जो कि आपकी फुटबॉल से रिलेटेड है, ये जीता है केरल, और रनर अप यानी कि इसको किसको हरा के केरल ने जीता है? वेस्ट बंगाल को हरा के। फोर्टी सिक्स आपका क्वेश्चन है, श्रीलंका न्यू पीएम, श्रीलंका के नए प्रधानमंत्री रनिल, इतना इंपॉर्टेंट है इसको छोड़ो, ठीक है। World food prize Cynthia Rosenzweig important है, यूएसए से ये बिलोंग करती हैं। एच डी तीन सौ तीन हज़ार चार सौ तैंतालीस किसकी वैरायटी है? ये वीट की वैरायटी है जो कि इंडियन एग्रीकल्चरल रिसर्च इंस्टीट्यूट ने डेवलप की है। Kerala will launch first state based O T T platform, तो ओवर the top platforms जो होते हैं तो उसका एक पहला स्टेट ओन्ड जो प्लेटफॉर्म होगा वो केरल सरकार के द्वारा लॉन्च किया जाएगा, ठीक। और आगे बात करें which state high court has conferred the status of a living person to mother nature, Madras high court, ठीक है। नेचर को लिविंग पर्सन का दर्जा दिया मद्रास हाई कोर्ट ने, ठीक। और इक्वेटर में देखा था वो एनिमल्स को वो दर्जा दिया था। और केरल का हमने एक और जगह देखा था ओ टी टी प्लेटफॉर्म के अलावा क्या देखा था हमने, ये देखा था कि इसने अलग से रेड लिस्ट जारी की है बर्ड्स की, है ना। First Indian women to scale five peaks, five peaks above eight hundred metres, तो ये लॉन्च ये किसने किया है? प्रियंका मोहिते ने, ठीक है। खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 की बात करें, ये लॉन्च हुए आपके हरियाणा, ये हुए आपके 2022 के हरियाणा में, और इसका मैस्कॉट जिसको हम बोलते हैं शुभंकर, ये रहा है धाकड़, ठीक है। और ये एक चीज़ ध्यान रखना, ऐसे करके पूछ सकते हैं आपसे प्रियंका मोहिते का संबंध किससे है, तो ध्यान रखना ये माउंटेनियरिंग से इनका संबंध है। फिर अगर हम बात करें मैकोलिन कन्वेंशन किसके रिगार्डिंग, तो Macolin convention is regarding manipulation of sports competition, तो जो ये मैच फिक्सिंग होती है उससे संबंधित है आपका मैकोलिन कन्वेंशन जो कि न्यूज़ में था। First ever radio channel for visually impaired, तो जो लोग विजुअली इम्पेयर्ड्स होते हैं जो देख नहीं सकते उनके लिए पहला रेडियो चैनल लॉन्च किया गया रेडियो अक्ष नाम से नागपुर में। लामिती एक्सरसाइज किस किसके बीच में होती है? इंडिया और सेशल्स के बीच में, आर्मी की एक्सरसाइज है ये। Which union territory has launch Jan Nigrani app to help people lodge their complaint, तो Jan Nigrani app, J for Jan Nigrani, J for Jammu and Kashmir. First state in the country to get an Al route server, Al route server किस राज्य को मिल गया है? राजस्थान को, मतलब अब वो किसी पे डिपेंडेंट नहीं रहेगा इंटरनेट सर्विसेज के लिए है, ठीक है। अगर सबकी बंद हो जाएंगी तो इसकी चालू रहेंगी, मतलब इसके पास खुद का भी इन्वर्टर लग गया है ना इंटरनेट का। Urja Pravah is the ship inducted by, तो ऊर्जा प्रवाह शिप जो है ये इंडियन कोस्ट गार्ड ने इंडक्ट किया है। रटले और जो क्वार हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट्स हैं किस नदी पे बनाए जाएंगे? चनाब पे, रटले और क्वार। पहले से ही अगर हम बात करें, हमने ज्योग्राफी में पढ़ा था, जैसे कि आपका सलाल डैम है, दुलहस्ती है, बगलीहार है, सलाल, दुलहस्ती, बगलीहार, ये भी चनाब नदी पे हैं। तुलबुल किस नदी पे, ये आपको कमेंट में बताना है। India's first carbon neutral panchayat Pali, Jammu Kashmir की, इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये। First vacuum based sewer system Agra में बना है, ये हम पहले ही देख चुके हैं। पीएम विकास जो योजना ये मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स ने लॉन्च किया माइनॉरिटीज़ के लिए, ठीक। अगर बात करें Saksham awareness campaign regarding environment protection by ये, और ये एक्चुअली आपका जो सक्षम अवेयरनेस कैंपेन है ये ओएनजीसी ने लॉन्च किया है और किसके साथ मिलकर किया है? Ministry of petroleum and natural gas के साथ, ठीक है। सरिस्का टाइगर रिजर्व कहाँ पे? राजस्थान में है, ठीक है। सरिस्का टाइगर रिजर्व राजस्थान में और काजीरंगा आपका असम में है, ब्रह्मपुत्रा नदी के किनारे। किसी ना किसी वजह से न्यूज़ में थे, जैसे यहाँ पे सरिस्का में बात करें, यहाँ पे फॉरेस्ट फायर आग लग गई थी, इस वजह से न्यूज़ में था, तो इसी वजह से इंपॉर्टेंट है सरिस्का टाइगर रिजर्व राजस्थान और काजीरंगा असम में। चंगथांग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पे आपकी? लद्दाख में, Changthang wildlife sanctuary. Which state government launched a loan scheme for prisoners, तो जो कैदी होते हैं जेल में बंद होते हैं तो उनके लिए लोन स्कीम लाने वाला पहला राज्य Maharashtra. Which country has recently suspended COVID nineteen programme को सस्पेंड कर दिया डेनमार्क ने। First city to get a steel slag road, यानी कि जो स्टील का मलबा होता है उससे रोड बनाई जाएगी, ये बनाई गई है एक्चुअल में सूरत में। Second P eight I aircraft squadron Indian naval squadron तीन सौ सोलह has been commission by Indian navy at कहाँ पे? I N S हंसा में। I N S हंसा है कहाँ पे? ये गोवा में पड़ता है, ठीक है, तो वहाँ पे इसको कमीशन किया गया second P eight I aircraft squadron को। स्वनिधि से समृद्धि प्रोग्राम किसने लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया ministry of housing and urban affairs ने। स्वनिधि से समृद्धि प्रोग्राम महुआ, शॉर्ट में याद रखो, महुआ ने लॉन्च किया है। और ये स्कीम लॉन्च की गई है स्ट्रीट वेंडर्स के लिए, जो आपने देखा होगा ठेला लगाते हैं, ठीक है, सब्जियां वगैरह बेचते हैं, तो उनके लिए। Vaccine for five to twelve age group, तो जो पाँच से बारह साल के एज ग्रुप में जो बच्चे होते हैं उनके लिए अलग से वैक्सीन डेवलप की गई है, that is Corbevax. It is made by Biological E नाम का एक संस्थान है उसके द्वारा। India is the third highest military spender according to SIPRI report. तो सिप्री ने यहाँ पे रिपोर्ट जारी की है जिसके तहत इंडिया बाहर मतलब इंडिया वर्ल्ड में थर्ड हाईएस्ट मिलिट्री में स्पेंड करता है, फर्स्ट नंबर पे यूएसए, सेकंड पे चाइना। इग्ला एस ये क्या है? तो इग्ला एस एक short range air defence system है। शॉर्ट रेंज मतलब तकरीबन छः किलोमीटर तक इसका रेंज होता है और ये एक आपका man portable air defence system, man portable मतलब कंधे में उठा के भी आपको इसको ले जा सकते हो, लॉन्च कर सकते हो, और ये हमने रशिया से इम्पोर्ट किया है। फिर बात करें which armed forces organise Nat Polrex exercise, तो Nat Polrex exercise Indian coast guard ने ऑर्गेनाइज की गोवा में, और ये किस के रिगार्डिंग थी? पॉल्यूशन को रोकने के लिए है, ठीक है, पॉल्यूशन को रोकने के लिए। पी फॉर यहाँ पे पॉल्यूशन याद रखो, ठीक, गोवा में ऑर्गेनाइज हुई।
Mascot to create awareness regarding plastic pollution, तो प्लास्टिक पोल्यूशन के रिगार्डिंग अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए शुभंकर क्या था, प्रकृति था, ठीक है। अवसर इनिशिएटिव किसने लॉन्च किया, तो Avsar initiative airport authority of India ने लॉन्च किया। एस एच जीज यानी कि सेल्फ हेल्प ग्रुप्स होते हैं उनके लिए, तो वो किसी चीज़ का प्रदर्शन करना चाहते हैं, आर्टिफैक्ट है उनके पास कुछ वो बेचना चाहते हैं, तो airport authority of India her airport में अलग से उनको सेगमेंट देगा, अलग से उनका मतलब कि हाँ यहाँ पे आप अपनी दुकान लगा सकते हो एक तरह से, अपने प्रोडक्ट्स को शोकेस कर सकते हो। हेलिना इज़, तो हेलिना एक तरह का एक एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है जो कि पोखरण में जिसको टेस्ट किया गया, ठीक है। ये एक नाग मिसाइल के अंडर में आता है, ठीक है, ध्यान रखना। ये जो एन ए है इसका मतलब नाग ही है यहाँ पे, ठीक। फिर है six and last submarine launched by navy under project 75, तो प्रोजेक्ट 75 ही इंडियन नेवी ने लॉन्च किया था, जिसके तहत सिक्स सबमरीन्स डेवलप करने का टारगेट रखा था। तो आखिरी जो उसमें डेवलप हुई है that is Vagsheer, जो कि लॉन्च की गई है मैज़गॉन्ग डॉक लिमिटेड के द्वारा, ठीक। साइबर डिफेंस एक्सरसाइज जो है लॉक्ड शील्ड्स, ये नाटो के द्वारा कंडक्ट की गई है एस्टोनिया में। International Gandhi award for leprosy, तो कुष्ठ रोग के लिए गांधी अवार्ड मिला है डॉक्टर भूषण कुमार और सहयोग कुष्ठ के यज्ञ ट्रस्ट को। वर्ल्ड हाईएस्ट टनल, वर्ल्ड का दुनिया का सबसे ऊंचा टनल जो है शिंकुला, ये किसको कनेक्ट करेगा, हिमाचल प्रदेश को लद्दाख से। अंडर प्रोजेक्ट योजक ये डेवलप किया जाएगा 2025 तक। Who got Lata Dinanath Mangeshkar award, तो लता दीन, मंगे, दीनानाथ मंगेशकर जी के निधन के बाद ये एक अवार्ड उनके नाम पे डेवलप किया गया और पहला अवार्ड नरेंद्र मोदी जी को मिला, ठीक। Peace clause is related to, तो पीस क्लॉज का संबंध किससे है, W T O world trade organisation से। लिटिल बुक ऑफ जॉय के ऑथर कौन है, Dalai Lama and Desmond Tutu. India's twenty third women grand grand master Priyanka Nutakki. First state to train ecopreneurs, तो हमने ऑन्टरप्रेन्योर्स सुनते हैं ना, जो एंटरप्रेन्योर्स एक तरह से हम देख सकते हैं तो प्रॉफिट के ओर ही फोकस्ड है। इकोप्रेन्योर्स मतलब वो प्रॉफिट के अलावा इकोलॉजी का भी ध्यान रखते हैं, एनवायरनमेंट का भी ध्यान रख रहे हैं, तो उनको बोलते हैं इकोप्रेन्योर्स। और ये ट्रेन करेगा इकोप्रेन्योर्स को Uttarakhand. New president of F A T F, financial action task force, जिसका आप सुनते रहते हो, जो हमारा बेटा ग्रे लिस्ट में आता रहता है ना, ग्रे लिस्ट में है वो, तो अपनी हरकतों की वजह से, तो उसका नया प्रेसिडेंट किसे बनाया गया, टी राजा कुमार। ये ध्यान रखना, इंडिया से बिलोंग नहीं करते, इंडियन ओरिजिन के हैं, लेकिन यह सिंगापुर के, कहाँ के, सिंगापुर के। Kuril islands are located between, तो ये काफ़ी न्यूज़ में रहते हैं because ये जापान और रशिया के डिस्प्यूट का वजह बने हुए हैं क्यूरल आइलैंड्स, तो जापान और रशिया के बीच में। The largest reclining statue statue of Lord Buddha is being build at Bodh Gaya. Megalith stone jars are found in Assam. Miami Open ये मेन कैटेगरी में कार्लोस अल्कारेज ने जीता है और वुमेन कैटेगरी में ईगा स्वेतेक, ठीक। तो यहाँ पे भी ईगा स्वेतेक ने जीता, जो पोलैंड से आपके बिलोंग करती हैं। फिर आगे हमने देखा India has signed economic cooperation and trade agreement E C T A with which country, तो ये साइन किया हमने ऑस्ट्रेलिया के साथ।
राष्ट्रीय ग्राम स्वराज अभियान मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज ने लॉन्च किया है। First country to adopt India's UPI, तो इंडिया का जो यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस सिस्टम है ये अडॉप्ट करने वाला पहला अदर देन इंडिया कंट्री बना है Nepal. First Indian to get Boltzmann medal, तो फिजिक्स में मिलता है बोल्ट्जमैन मेडल, दीपक धर को मिला है ये। Which railway zone has completed hundred percent electrification, तो हंड्रेड परसेंट विद्युतीकरण किस रेलवे जोन का हो चुका है? कोंकण रेलवे, जो कि आपका गोवा का रेलवे है। Hundred percent women owned industrial park, यानी कि ऐसा इंडस्ट्रियल पार्क जो कि हंड्रेड परसेंट ओनरशिप वुमेन्स की रहेगी, it is in Hyderabad. First female president of Tanzania, Tanzania की पहली महिला राष्ट्रपति Samia Suluhu Hassan. W H O global centre for traditional medicine to be set up in Jamnagar Gujarat. World Health Organization का पहला ग्लोबल ट्रेडिशनल मेडिसिन, तो ट्रेडिशनल मेडिसिन के लिए अगर हम देखें तो हमारा इंडिया ही जाना जाता है, ठीक है। सरस्वती सम्मान 2021 काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है, नोट कर लेना इसको। NDA CDS में किसी में एक में आने के बहुत ज़्यादा चांसेस है। रामदर्श मिश्रा को ही मिला है सरस्वती सम्मान अवार्ड 2021, किस के लिए मिला? मैं तो यहाँ हूँ, जो इन्होंने इनकी राइटिंग है उसके लिए मिला है, ठीक। फिर अगर हम बात करें दादा साहब फाल्के अवार्ड, ये किस किस को मिला? फिल्म ऑफ द ईयर का अवार्ड पुष्पा द राइस को मिला है। बेस्ट फिल्म शेरशाह, कंफ्यूज नहीं होना, film of the year Pushpa, ऐसे याद रखो। साल भर हमारी फिल्म कौन चली, साल भर सब लोग अभी भी कह रहे हैं कि झुकेगा नहीं साला, है ना, तो film of the year Pushpa और best film award Shershaah. Best actor Ranveer Singh film 83 के लिए, और बेस्ट एक्ट्रेसेस का अवार्ड मिला कृति सेनन को फॉर फिल्म मिमी, मिमी फिल्म के लिए। साइक्लोन एमनाटी कहाँ पे है? मेडागास्कर में। स्टैच्यू ऑफ इक्वालिटी ये बनाए जैसा भी था श्रीनगर में भी डेवलप किया गया, श्री रामानुजाचार्य का, और हैदराबाद में भी डेवलप किया गया। इसकी हाइट है 216 feet. First country to administer a DNA vaccine, DNA based vaccine administer करने वाला अगेंस्ट कोविड पहला कंट्री हमारा इंडिया बन चुका है। सुरक्षा कवच टू एक्सरसाइज जो है किसके बीच में हुई? इंडियन आर्मी और महाराष्ट्र पुलिस, टेररिज्म से को रोकने के लिए एक्सरसाइज हुई है, ठीक। सुरक्षा कवच इंडियन आर्मी और महाराष्ट्र पुलिस। 300 रन बनाने वाले अपने रणजी डेब्यू में, पहले मैच में रणजी के 300 रन बनाने वाले शकीबुल गनी बन गए, जो कि बिहार से बिलोंग करते हैं। डस्टलिक एक्सरसाइज किन दो देशों के बीच में होती है? इंडिया और उज़्बेकिस्तान के बीच में, उज़्बेकिस्तान में हुई इस बार। Take a break initiative Instagram ने लॉन्च किया कि भाई इंस्टाग्राम चलाते रहते हो, थोड़ा सा रुक जाओ, थोड़ा सब्र करो, थोड़ा सा आराम कर लो, पानी वानी पी लो, ठीक। First country to allow drone flights in civilian air aerospace, तो इसराइल बना है जिसने कि सिविलियन एरोस्पेस में ड्रोन फ्लाइट्स को अलाउ किया है। Prasthan offshore security exercise, Prasthan exercise याद रखना वेस्टर्न नेवल कमांड के द्वारा ऑर्गेनाइज की गई। फिर अगर हम बात करें first cricket team to play hundred ODI, तो इंडिया बन गया हज़ार, सॉरी हंड्रेड सौ नहीं, हज़ार ओडीआई मैच खेलने वाले। और किसके अगेंस्ट इंडिया ने फीट अचीव किया? वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ जो है थाउज़ेंड नंबर का जो ओडीआई मैच है खेला इंडिया ने। वन वन ज़ीरो नंबर देखिए, Samarth scheme for promoting entrepreneurship amongst women launched by which ministry. तो एंटरप्रेन्योरशिप समझते हो आप क्या होता है? तो वो प्रमोट करने के लिए वुमेन के बीच में सामर्थ स्कीम किसने लॉन्च की? मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई ने, ठीक है, ministry of micro small and medium enterprise ने। फिर अगर हम बात करें ईस्टर्न ब्रिज सिक्स नामक एक्सरसाइज किन दो कंट्रीज़ के बीच में हुई? इंडिया और ओमान के बीच में। ये एयरफोर्स की एक्सरसाइज है, इंडियन एयरफोर्स और ओमान एयरफोर्स ने ऑर्गेनाइज की ईस्टर्न ब्रिज सिक्स, और कहाँ पे हुई? जोधपुर राजस्थान में, ठीक। बात अगर हम करें खिजाड़िया वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पे है? गुजरात में, और बखीरा आपकी है यूपी में, जो कि अभी रामसार साइट में डिक्लेयर की गई हैं, ठीक है, रामसार साइट के अंडर आई हैं अभी। वट्टा इज़ आ, तो वट्टा क्या है? वट्टा एक तरह की फ़िश है, ठीक है, या फिर कारंगिड लिख के भी आ सकता है, ठीक है। एटीन्थ बीमस्टेक मिनिस्टीरियल जो मीटिंग हुई वो कहाँ पे हुई? कोलंबो में। बीमस्टेक का हेडक्वार्टर कहाँ पे? बीमस्टेक का हेडक्वार्टर ध्यान रखना काठमांडू नेपाल में आपका, ठीक है, सॉरी सार्क का आपका है काठमांडू नेपाल में, और जो बीमस्टेक का है वो आपका ढाका बांग्लादेश में, जहाँ पे आपका सार्क बना था, सार्क बना था ढाका बांग्लादेश में, हेडक्वार्टर काठमांडू नेपाल में, बीमस्टेक का ढाका बांग्लादेश में हेडक्वार्टर है, ठीक। हंसा और एनजी, और दोनों में ही इंडिया मेंबर है ना, आसियान का मेंबर नहीं है इंडिया। हंसा एनजी एक तरह का क्या है, तो इंडिजिनस फ्लाइंग ट्रेनर एयरक्राफ्ट है Hansa NG. Longest cargo vessel to sail on Brahmaputra M V Ram Prasad Bismil ये है, ठीक, जो कि लॉन्गेस्ट कार्गो वेसल बन गया है जिस जिसने कि ब्रह्मपुत्रा रिवर में सेल किया। तो जैसे हमने ब्रह्मपुत्रा सुना उसके बारे में जो भी फैक्ट्स हम लोगों ने कवर किए थे ज्योग्राफी वाले वीडियो में कि वो कहाँ से ओरिजिनेट होती है, जहाँ ओरिजिनेट होती है वहाँ नाम क्या होता है, इंडिया में कहाँ से एंटर करती है, यू टर्न लेती है, फिर कहाँ पे इसका नाम जो है ब्रह्मपुत्रा पड़ता है, कहाँ पे नाम इसका नाम दिहांग होता है, ये सारी चीज़ें आपके मन में आनी चाहिए। First women chairperson of SEBI, तो security and exchange board of India की पहली महिला चेयरपर्सन बन गई है माधवी पुरी बुच, इंपॉर्टेंट है। First country to authorise the use of plant based COVID nineteen vaccine, तो अभी हमने देखा कनाडा के रिगार्डिंग दो चीज़ याद रखनी है कि सिगरेट्स में वार्निंग डालने वाला पहला देश कनाडा, और first country to authorise the use of plant based COVID nineteen vaccine, DNA based vaccine India, plant based COVID nineteen vaccine Canada. Halari is तो हलारी एक गधों की ब्रीड है, डंकीज़ की ब्रीड है गुजरात में जो कि मिलती है। परम गंगा, परम पोरुल अलग है, एन आई टी ट्रिची ने लॉन्च किया था, बट परम गंगा लॉन्च किया है आई I T Roorkee ने, ध्यान रखना, सुपर कंप्यूटर है। ऑपरेशन आहट आर पी एफ ने लॉन्च किया, और आहट किसको रोकने के लिए? ह्यूमन ट्रैफिकिंग को रोकने के लिए। सतर्क भी हमने देखा किसके लिए था, आर पी एफ ने लॉन्च किया था, जो कि था ये जो ड्रग्स वगैरह का इधर उधर होता है माल, उसको उससे सतर्क रहने के लिए आप बोल सकते हो, है ना, ठीक। फिर अगर हम आगे बढ़ें स्लीनेक्स मैरीटाइम एक्सरसाइज, तो स्ली स्लीनेक्स होती है श्रीलंका और इंडिया के बीच में, और ये विशाखापट्टनम में हुई है। India first geological park Lamheta Jabalpur में बिल्ड किया जाएगा। One twenty fourth first fully solar energy powered airport Cochin international airport Bharat का पहला solar energy power, solar energy से पूरी तरह चलेगा। वायु शक्ति एक्सरसाइज 2022 इंडियन एयरफोर्स के द्वारा ऑर्गेनाइज की गई जैसलमेर राजस्थान में। पीएम किसान संपदा योजना ये एक्सटेंड की गई है 2026 तक के लिए और ये स्कीम है ministry of food processing industries की, मॉफपी की। Operation Ganga to bring back Indians, जो यूक्रेन में फंस गए थे भारतीय, उनको लाने के लिए। देवी शक्ति जो अफगानिस्तान में भारतीय फंस फंस गए थे। और सर्द हवा जनवरी के महीने में बीएसएफ ने लॉन्च किया था राजस्थान बॉर्डर पे, ठीक है। तो ये ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट नहीं उतना, ये ध्यान रखना, गंगा और देवी शक्ति, ठीक। गंगा यूक्रेन, रेन मतलब वर्षा, और वर्षा से गंगा को पानी मिलता है, ऐसे याद रखो, है ना, ठीक। आगे बात करते हैं Russia Russian banks have been removed from Swift messaging system. तो एक मैसेजिंग सिस्टम था स्विफ्ट, जिसमें काफ़ी सारी कंट्रीज थी, उसमें रशिया को उससे हटा दिया गया। जाहिर सी बात है बिकॉज क्यों हटाया गया आपको पता है, यूक्रेन के साथ टेंशन की वजह से। India's rank in S D G index, तो एस डी जी इंडेक्स में इंडिया का रैंक आया वन ट्वेंटी ठीक। सस्टेनेबल डेवलपमेंट जो गोल्स इंडेक्स है, और हमारे कितने सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं टोटल सत्रह, जो कि यूनाइटेड नेशन ने अनाउंस किए थे, ठीक है। पंडित हरिप्रसाद चौरसिया अवार्ड ये किसको मिला? उस्ताद अजम अमजद अली खान को, जो कि कौन सा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बजाते हैं? सरोद, ध्यान रखना, सरोद बजाते हैं Ustad Amjad Ali Khan. First hydrogen fuel electric vehicle Mirai Toyota के द्वारा बिल्ड किया गया पहला hydrogen fuel electric vehicle. Youngest president of Chile Gabriel Boric, उतना इंपॉर्टेंट नहीं, बस देख लो। Best film award in BAFTA award the power of the dog, अभी हम देख चुके हैं। मिस वर्ल्ड 2021 का अवार्ड मिला कैरोलिना बिलावस्का को, जो कि पोलैंड की, अभी हम देख चुके हैं। वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट में इंडिया का रैंक आया 136 और टॉप किया फिनलैंड ने। फिनलैंड सबसे खुश देश है, हम 136 पे आते हैं, ठीक है। फिर अगर हम बात करें फर्स्ट और एक चीज़, इसको रिलीज़ कौन करता है? तो UN sustainable development solutions network इसको रिलीज़ करता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, first African to get Pritzker prize, Pritzker prize पहने वाले पाने वाले पहले अफ्रीकन, तो ये जो आर्किटेक्ट लोग होते हैं उनको मिलता है। फ्रांसिस केरा केरे, जो कि इंपॉर्टेंट है ये भी, ठीक है, जो किस कंट्री से बिलोंग करते हैं? Burkina Faso. Ashleigh Barty tennis player जिन्होंने रिटायर रिटायरमेंट अनाउंस कर दिया अपना, वो ऑस्ट्रेलिया से बिलोंग करती हैं, ठीक है। ऑस्ट्रेलियन जो ओपन हुआ था उसमें ये विमेन कैटेगरी में इन्होंने विमेन कैटेगरी जीता था ऑस्ट्रेलियन ओपन में इन्होंने, एशले बार्टी ने। First state to introduce carbon neutral farming, Kerala ये बन गया तो केरल हमने तीन जगह देखा है ना, यहाँ पे भी आपका केरल ही है कार्बन न्यूट्रल फार्मिंग अनाउंस करने वाला, और O T T platform launch करने वाला, और आई यू सी एन की, मतलब आई you C N की नहीं, मतलब एक रेड लिस्ट अपनी खुद की बर्ड्स की लॉन्च करने वाला, ठीक। Which naval ship delivered medicine to Sri Lanka under mission Sagar nine, तो मिशन सागर नाइन के तहत मेडिसिन किसने डिलीवर की? I N S घड़ियाल ने, इंपॉर्टेंट है काफ़ी है। वर्ल्ड फूड प्राइज़ हम देख चुके हैं, सिंथिया रोजनविक यूएसए से हैं। बुद्धिस्ट थीम पार्क, ठीक है, आपका हाईएस्ट रिक्लाइनिंग जो बुद्धा स्टैचू है वो आपका बोध गया में बनाया जाएगा, लेकिन बुद्धिस्ट थीम पार्क ये तेलंगाना में डेवलप किया जाएगा। एबल प्राइज़ हम देख चुके हैं, तो यहाँ से अब हमारे फिर से वही रिपीट हो गया है ना, हमने चालू किया था 143 से, और हम लोग आ, क्या मिसिंग है क्या कोई यहाँ पे? नहीं, हाँ, नहीं कोई मिसिंग नहीं। तो यहाँ यहाँ पे हमारा पूरा current affairs होता है ख़त्म। आपको इसको बार बार रिवाइज़ करना है, चाहे वीडियो लूप में लगा के देख लो या फिर पीडीएफ आपके पास अवेलेबल है उसको लगा के देख लो। हिंदी मीडियम वाले Students से गुजारिश है, कुछ भी आपको समझ नहीं आता आपको सिंपल आप उस टर्म को गूगल कर लो, सिंपल बुद्धिस्ट थीम पार्क पूछेगा आपको तुरंत याद आ जाएगा हाँ तेलंगाना। तो इतना ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, टेंशन फ्री होकर जाना। अगर आप इस पीडीएफ को बार बार पढ़ के जाओगे तो मेरी ऐसी उम्मीद है जैसे जो पिछली बार हुआ था वो इस बार भी होगा, जो पिछली बार हुआ था, जो उससे पिछली बार भी हुआ था कि मेजोरिटी करंट अफेयर वहाँ पीडीएफ से थे, वो इस बार भी होगा। ठीक, बस आप थोड़ा सा इसको बार बार रिवाइज़ ज़रूर कीजिएगा, मल्टीपल टाइम्स जितना बार आप कर सकते हो। जब भी आपका पढ़ने से मन बोर हो गया तो इसको रिवाइज़ कर डाला। और जो लास्ट के जो आपके current affairs हैं जो ब्लैक से लिखे हुए हैं ये थोड़े से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इनको अच्छे से रट जाइएगा। ठीक है, बाकी आपके जो इंपॉर्टेंट है जैसे कि ओपन हो गया, ऑस्ट्रेलियन ओपन, फ्रेंच ओपन, ये सारा इसको मैं अलग से भी डाल दूंगा तुम्हारे टेलीग्राम में, ताकि तुम कंफ्यूज ना हो कि कौन किसने जीता। अलग से मैं तुम्हारे टेलीग्राम PARMAR OFFICERS में डाल दूंगा। अगर ये वीडियो पसंद आई तो इसको लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा, थोड़ा सा रिस्पॉन्सिबिलिटी समझिए, ठीक है। और सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लीजिएगा। बाकी टेलीग्राम लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो वहाँ से आप उसको ज्वाइन कर सकते हो। धन्यवाद।